अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। तो आज हम Mango Pulihora बनाकर तैयार करेंगे। कच्ची कैरी से बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी सा मैंगो राइस बनाकर तैयार करेंगे, जो कि टेस्ट में बहुत यम्मी और बहुत मज़ेदार लगता है। समर सीज़न में मैंगो इजी अवेलेबल होते हैं, जिसे हम ज़बरदस्त सा राइस बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम कच्ची कैरी ले लेंगे, एक अदद कच्ची कैरी ले लेंगे आधा किलो चावल के लिए, जिसका हमने छिलका निकाल लिया है और छोटे छोटे टुकड़ों में इसको कट कर लिया है। अब हम इस कट करे हुए आम के पीसेस को एक ब्लेंडिंग जार में डाल देंगे और इसका एक दरदरा सा पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे। जब तक कि हमारा मैंगो अच्छी तरह से पीस कर रेडी हो रहा है, तब तक हम इंग्रेडिएंट्स चेक कर लेंगे। एक चम्मच हम इसमें राई ले लेंगे, एक चम्मच सा भी ज़ीरा ले लेंगे, दो से तीन चम्मच के करीब बारीक कट करी हुई हरी मिर्च ले लेंगे, एक मुट्ठी के करीब हम इसमें कलियापक ले लेंगे, तीन से चार हम इसमें सूखी हुई लाल मिर्च ले लेंगे, दो चम्मच ही चने की दाल ले लेंगे, दो चम्मच मूंग की दाल ले लेंगे, दो चम्मच हम इसमें सफ़ेद तिल ले लेंगे, तीन से चार चम्मच के करीब हम इसमें मूंगफली ले लेंगे, दो से तीन चम्मच के करीब हम इसमें खोपरे का पाउडर ले लेंगे, एक मुट्ठी के करीब हम इसमें काजू ले लेंगे, पंद्रह से बीस। ये सारी चीज़ें लगेंगे हमें चावल को बघारने के लिए। अब हमने जो कैरी को पीस लिया था, देखिए दरदरा सा इस तरह से हमें पीस कर रेडी करना है। इसके जगह हम इसको ग्रेट भी कर सकते हैं। मैंने इसको ब्लेंडिंग जार में डालकर पीस लिया है। एक मुट्ठी के करीब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ले लेंगे। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स रहेंगे। इसके अलावा हम क्या करेंगे कि आधा किलो बासमती राइस को अच्छी तरह से बॉईल कर लिया है, एक चम्मच नमक डालकर। अब हम उसको पानी ड्रेन आउट करके अच्छी तरह से दम लगा लिया है। अब हम क्या करेंगे कि एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे, बड़ी सी कढ़ाई या फिर भगोना ले लेंगे, जिसमें कि हम राइस बनाकर तैयार करने वाले हैं। अब हम आधी कप के करीब ऑयल डालेंगे। ऑयल के अच्छी तरह से गर्म होने के बाद ज़ीरा और राई डालेंगे। इसमें हम दालें भी ऐड कर देंगे। मूंग की दाल डाली है दो चम्मच और दो चम्मच चने की दाल डाली है। एक से दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर हम भून लेंगे। दाल हमारी अच्छी तरह से तड़क जाए। एक मिनट बाद हम क्या करेंगे कि इसमें हरी मिर्च ऐड कर देंगे। हरी मिर्च को भी अच्छी तरह से भून लेंगे ऑयल में। चंद सेकंड बाद अब हम क्या करेंगे कि इसमें मूंगफली ऐड करेंगे। मूंगफली को भी करीब एक मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेंगे मीडियम फ्लेम पर। गैस के फ्लेम को हमने मीडियम कर लिया है। अब हम इसमें सफ़ेद तिल ऐड करेंगे दो चम्मच के करीब। इसको भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि अच्छी तरह से तड़क जाए। अब हम क्या करेंगे कि इसमें सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, उसको भी अच्छी तरह से भून लेंगे। वन बाय वन सारी चीज़ें ऐड करते जाएंगे और उसको चंद सेकंड के लिए भूनते जाएंगे। करीब दो से ढाई मिनट के लिए सारी चीज़ों को अच्छी तरह से भुनना है हमें। अब हम इसमें काजू ऐड कर लेंगे और कलियापक भी ऐड कर लेंगे। इन दोनों चीज़ों को भी अच्छी तरह से ऑयल में भून लेंगे।
करीब दो मिनट तक अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पर भुनने के बाद अब हम क्या करेंगे कि इसमें पका हुआ चावल ऐड कर देंगे। मैंने आधा किलो चावल को बासमती राइस को पका लिया था, अच्छी तरह से बॉईल कर लिया था पाँच से छः मिनट के लिए। उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। गैस के फ्लेम को हमने मीडियम ही रखा है। मीडियम फ्लेम पर हम तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरह से इसको पका लेंगे। तमाम चीज़ों को चावल में अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें चंद पाउडर स्पाइसेस ऐड करेंगे। आधी चम्मच हम इसमें आमचूर पाउडर ऐड करेंगे। पाव चम्मच हम इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। पाव चम्मच हम इसमें चाट मसाला ऐड करेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और दो से तीन चम्मच के करीब हम इसमें खोपरे का पाउडर ऐड करेंगे। कच्चे नारियल का पाउडर ऐड करेंगे हम इसमें। अब हम क्या करेंगे कि इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग खटास के लिए हम इसमें कैरी ऐड करेंगे। मैंने तीन से चार चम्मच के करीब इसमें कैरी कैरी का पेस्ट ऐड किया है। बारीक कट करा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इन तमाम चीज़ों को चावल में मिला लेंगे। गैस के फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे। ये तमाम स्पाइसेस का, तमाम मसालों का अच्छी तरह से चावल में टेस्ट आने के बाद हमारा Pulihora ज़बरदस्त सा, मज़ेदार सा बनकर रेडी हो जाएगा। अच्छी तरह से एक मरतबा मिक्स करने के बाद हम चेक करेंगे कि खटास और टेस्ट के हिसाब से नमक बराबर है या नहीं। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे कि गैस के फ्लेम को एकदम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसको दो से तीन मिनट के लिए दम होने के लिए रख देंगे। मीडियम फ्लेम पर हमने तीन से चार मिनट के लिए इसको अच्छी तरह से पका लिया था। अब लो फ्लेम पर हम इसको रख देंगे कवर करके। एक मरतबा टेस्ट कर लेंगे। अगर खटास कम लगे तो हम क्या करेंगे कि दो चम्मच के करीब और इसमें कैरी का पेस्ट ऐड कर देंगे। मुझे तो हल्का सा खटास इसमें कम लगी है तो इसमें मैंने दो चम्मच और कैरी का पेस्ट ऐड कर दिया है। इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे Pulihora में। खटास आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने करीब इसमें आधा किलो चावल के लिए पाँच चम्मच कैरी का पेस्ट ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर दम होने के लिए रख देंगे। जब करीब पाँच मिनट हो जाएँ तो एक मरतबा चेक कर लेंगे। लीजिए हमारा ज़बरदस्त सा कैरी का Pulihora बनकर रेडी हो चुका है। देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही कलरफुल हमारा Pulihora बनकर रेडी हो चुका है। ये बच्चों को टिफ़िन के लिए, लंच के लिए, डिनर के लिए बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है। सीज़न के हिसाब से बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आती है। बच्चों के लिए, बड़ों के लिए हम इजीली सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट के अंदर ज़बरदस्त सा Pulihora बनाकर रेडी कर सकते हैं।
गरम गरम पुलिहरा बनाकर बच्चों को सर्व करेंगे। इसके साथ हम तो चलिए सर्व करने के प्रोसेस की तरफ चलते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार सा हमारा पुलिहरा बनकर रेडी हो चुका है। I hope कि आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे फीडबैक ज़रूर दें। kache aam से तैयार किए हुए Pulihora को हम सफ़र के दौरान भी यूज़ कर सकते हैं। एक से दो दिन तक इसकी लाइफ रहेगी। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी राइस है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो आप मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं अगली ज़बरदस्त रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।